आपका पहला सवाल है, पूरे देश भर में जनता कर्फ्यू कब लगा था? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए 21 मार्च 2020 को, ऑप्शन बी 22 मार्च 2020 को, ऑप्शन सी 12 मार्च 2020 को, ऑप्शन डी 19 मार्च 2020 को। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी 22 मार्च 2020 को। आपका अगला सवाल है, निम्न में से किस स्थान पर कुंभ मेला का आयोजन नहीं होता है? आपका ऑप्शन है option B, option A Prayagraj, option B Varanasi, option C Ujjain, option D in Haridwar. आपका सही जवाब है ऑप्शन बी वाराणसी। दोस्तों, यहाँ पर कुंभ मेले का आयोजन नहीं होता है। आपका अगला सवाल है, कावेरी नदी किस ओर बहती है? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए दक्षिण की ओर, ऑप्शन बी पश्चिम की ओर, ऑप्शन सी पूरब की ओर, ऑप्शन डी उत्तर की ओर। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी पश्चिम की ओर। आपका अगला सवाल है, नवाबों का शहर के उपनाम से किसे जाना जाता है? आपका ऑप्शन है option A New Delhi, option B Lucknow, option C Jaipur, option D Ahmedabad. आपका सही जवाब है ऑप्शन बी लखनऊ। आपका अगला सवाल है, स्टैचू ऑफ यूनिटी किस नदी के किनारे स्थित है? आपका ऑप्शन है Betwa, option B Tapti, option C Narmada, option D Jhelum.
आपका सही जवाब है ऑप्शन सी नर्मदा। आपका अगला सवाल है, बंगाल का शोक के नाम से किस नदी को जाना जाता है? Option A Brahmaputra, option B Damodar, option C Kosi, option D Bhagirathi. आपका सही जवाब है ऑप्शन बी दामोदर। आपका अगला सवाल है, चंद्रयान टू कब लॉन्च किया गया था? आपका ऑप्शन है ए जुलाई 2017 को, आपका ऑप्शन है जुलाई 2018 को, आपका ऑप्शन है जुलाई 2019 को, आपका ऑप्शन है जुलाई 2020 को। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी जुलाई 2019 को। आपका अगला सवाल है, मानचित्र में नदी को किस रंग से दिखाया जाता है? ऑप्शन ए गुलाबी, ऑप्शन बी नीला, ऑप्शन सी पीला, ऑप्शन डी काला। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी नीला। आपका अगला सवाल है, मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ संचित रहता है? ऑप्शन ए हृदय में, ऑप्शन बी आँख में, ऑप्शन सी यकृत में, ऑप्शन डी आमाशय में। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी यकृत में। आपका अगला सवाल है, दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कहाँ थी? Option A Lucknow, option B Munger, option C Hampi, option D Kolkata. आपका सही जवाब है ऑप्शन ए लखनऊ। आपका अगला सवाल है दोस्तों, आपका अगला सवाल है, कौन सा पक्षी आकार में सबसे बड़ा होता है? दोस्तों इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।